हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो फ्रेंड्स देखिए, मैं बहुत ही सुंदर design आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसे आप ladies कार्डिगन में, टॉप में, जैकेट में, श्रग में और baby sweater में किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे डालेंगे तो बहुत सुंदर लगेगा। इसे पूरे प्रोजेक्ट में डालेंगे तो बहुत सुंदर design है, ये देखिए। और ये बीस रो का design है, यानी कि टेन रोज़ का design यहाँ तक, फिर इसके ऊपर जो टेन रोज़ है यानी ट्वेंटी रोज़ का design यहाँ तक है। और बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान design है। इसको हम बारह बारह के मल्टीपल से बनाएंगे, प्लस इसमें तीन फंदे ऐड कर देंगे तो इस design को हम सेट कर सकते हैं। आप बारह बारह के मल्टीपल से फंदे ले लीजिए, जितना भी बड़ा बनाना है उसके हिसाब से आप बारह बारह के मल्टीपल से फंदे लेकर उसमें तीन फंदे ऐड कर दें और तो हम इस design को सेट कर सकते हैं। तो चलिए इसको बना लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये दो सिलाइयाँ हमने उल्टी उल्टी बना रखी हैं, यानी कि सीधी तरफ से भी उल्टा उल्टा बनाया है और उल्टी तरफ से भी उल्टा उल्टा बनाया है। यहाँ पर देखिए, ये देखिए, ये दो रो हमने उल्टी उल्टी बनाकर तैयार करी है, यानी कि सीधी तरफ से भी उल्टा बनाना है, उल्टी तरफ से भी उल्टा बनाना है ये वाली रो। तो पहले हमने ये देखिए, ये पूरी रो हमने उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेनी है सीधी तरफ से। ऐसे उल्टा उल्टा बना लेना है, सारे फंदे हमने उल्टे उल्टे बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो चलिए मैं इस रो को उल्टा उल्टा बना लेती हूँ पूरा। और ये देखिए, अब ये उल्टी साइड से भी हमने उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेना है। इस रो को भी पूरा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेना है, सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेने हैं। तो चलिए इसको भी मैं उल्टा उल्टा बना लेती हूँ। तो देखिए design की फर्स्ट रो है, यहाँ से हम design स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए, पहला फंदा हमने उल्टा बना लेना है, ठीक है। और अब चार फंदे और उल्टे बनाएंगे, यानी कि टोटल पांच फंदे हमने बना लेने उल्टे। ये देखिए, पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागे को पीछे करेंगे। अब ये दो फंदे हैं, दो फंदों का एक करेंगे। ये देखिए, आगे की तरफ सिलाई डालकर दो फंदों का एक कर दिया। अब यहाँ इस फंदे के दोनों साइड हमने जाली डालनी है, तो धागे को आगे करेंगे और इस फंदे को सीधा बना लेंगे। यहाँ देखिए जाली पड़ गई, सीधा भी बन गया। फिर से जाली डालेंगे और ये देखिए, ये इसको सीधा करेंगे, धागे को, फंदे को पलट कर सीधा कर लेंगे और यहाँ से बैक लूप से दो का एक करेंगे। ये देखिए जाली भी डल जाएगी और ये दो का एक भी हो जाएगा। यानी कि देखिए दो का एक कर रहे हैं तो हम जाली डाल रहे हैं, दो जाली हमने डाल दी है और यहाँ पर दो का एक भी किया, यानी कि फंदे हमारे बराबर ही रहेंगे। फिर धागे को अपनी ओर करेंगे और सात फंदे उल्टे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात फंदे उल्टे बनाने के बाद फिर से वही डिज़ाइन रिपीट करेंगे। अब आप यहाँ से देखिए, इस दो फंदों को छोड़कर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, यहाँ तक हमारा बारह फंदों का डिज़ाइन है और सेम हमने फिर से वही रिपीट करना है। देखिए तीन फंदे फिर से हमने बना दिए, ये तीन फंदे जैसे हमने यहाँ पर बनाए थे। अब फिर से दो का एक करेंगे, ये देखिए, और इस फंदे के दोनों साइड जाली डालते हुए एक फंदा बना लेंगे, फिर जाली डालेंगे और फिर से इसको पलट कर सीधा कर लेंगे फंदे को, ये देखिए, और इसको दो का एक कर देंगे। और यहाँ पर ये एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, लास्ट वाला फंदा भी बनाकर पाँच फंदे हमने उल्टे बना लेने हैं। ये देखिए फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट हो गई। सेकंड रो में हमने क्या करना है कि जो फंदे हमने उल्टे बनाए थे इस साइड से उसको सीधा बनाना है, यानी कि जो फंदे हम सीधे दिख रहे हैं वो सीधे बनेंगे और जो उल्टे दिख रहे हैं उल्टे बनेंगे। ये सीधे फंदे हैं तो इनको पांच फंदे हमने सीधे बना लेने हैं। एक, दो, दो, तीन, चार, पाँच। अब धागे को अपनी ओर करेंगे और देखिए सात फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, पाँच फंदे उल्टे बनेंगे। सात फंदे नहीं, पांच फंदे उल्टे बनेंगे, सात फंदे हमारे सीधे बनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात फंदे सीधे बनाने के बाद धागे को अपनी ओर करेंगे, फिर से पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागे को पीछे करेंगे। अब यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, चार, ये पाँच। ये हर रो में हमने उल्टी साइड से हर रो में ऐसे ही करना है। जो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं उन्हें सीधा बनाएंगे और जो उल्टे दिख रहे हैं उनको उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब ये देखिए ये हमारी थर्ड रो है। देखिए, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, ये आप उतार लीजिए जैसा भी, एक, दो और ये तीन, तीन फंदे अब उल्टे बनाएंगे, धागे को पीछे करेंगे और ये आगे की तरफ से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो एक फंदा है इसके दोनों साइड हमने जाली डालनी है, हमने यहाँ जाली नहीं डालनी है, इस फंदे के दोनों साइड डालनी है। तो ये जाली वाला फंदा हम सीधा बनाएंगे और फिर जाली डालेंगे और इस फंदे के दोनों साइड जाली डाल देंगे। ये देखिए, एक फंदा बना दिया जाली डालते हुए, फिर से जाली डालते हुए ये वाला फंदा जाली वाला बना देंगे सीधा। और फिर से इसको उतार कर सीधा करेंगे फंदे को और दो का एक कर देंगे। ये देखिए, इस फंदे के जैसे दोनों साइड हमारी जाली बन रही है ना, सेम हमने वैसे ही बनाते जाना है। अब धागे को अपनी ओर करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांच फंदे उल्टे बनाने के बाद धागे को पीछे करेंगे, फिर से वही सेम रिपीट करेंगे, दो का एक करेंगे और अब ये जाली वाला फंदा पहले सीधा बनाकर फिर से जाली डालेंगे। यहाँ पर इस फंदे के दोनों साइड में ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे और इस फंदे को उतार के इसको सीधा करके दो का एक कर देंगे और ये चार फंदे यानी कि उल्टे बना लेंगे। ये देखिए, थर्ड रो कंप्लीट है। फोर्थ रो जैसे कि हमारे उल्टे फंदे दिख रहे हैं, जो सीधे दिख रहे हैं उन्हें सीधा बनाएंगे, जो उल्टे दिख रहे हैं उनको उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं इस रो को कंप्लीट कर लेती हूँ, मैं आपको फिफ्थ रो में अब दिखाऊंगी। ये देखिए उल्टे दिख रहे हैं, इनको उल्टा बना लूँगी, जो सीधे दिख रहे हैं उनको सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिफ्थ रो, एक फंदा उल्टा इसे उतार लेंगे, चाहे आप बना लीजिए। और अब यहाँ पर देखिए एक, दो, दो फंदे हमने बनाने हैं अब, और उल्टे धागे को पीछे करेंगे और ये दो फंदे आगे की तरफ से सिलाई डालते दो का एक करेंगे। अब यहाँ देखिए दो फंदे हमने पहले सीधे बनाने, एक, दो। अब इस फंदे के दोनों साइड जाली डालेंगे, फिर से जाली डालते हुए दो फंदे सीधे, एक, दो। अब इस फंदे को उतार के इसको सीधा कर लेंगे और दो का एक करेंगे। और यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे बना लेंगे। अब फिर से वही design रिपीट करेंगे। ये देखिए आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, दो फंदे पहले सीधे बनाएंगे, फिर इस फंदे की दोनों साइड जाली डालते हुए ये देखिए दो फंदे पहले बनाएंगे सीधे, फिर इस फंदे को उतार के सीधा कर लेंगे, दो का एक कर देंगे इसको।
और ये देखिए दो फंदे उल्टे बनाकर और ये एज स्टिच लास्ट का भी इसे भी उल्टा बना लेंगे। ये देखिए फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। सिक्स्थ रो जो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं सीधे बना लेंगे, जो उल्टे दिख रहे हैं उन्हें उल्टा बना लेंगे। सेवन्थ रो में मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स सेवन्थ रो एक फंदा उतार लेंगे और अब एक फंदा बनाएँगे उल्टा, धागे को पीछे करेंगे और ये आगे की तरफ से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे। अब देखिए एक दो तीन, तीन फंदे सीधे बनाने के बाद फिर से इस फंदे के दोनों साइड जाली डालेंगे। जाली डालते हुए एक फंदा सीधा बना लिया, फिर जाली डालते हुए फिर से तीन फंदे सीधे पहले बना लेंगे, दो तीन। अब फिर से देखिए इस फंदे को ऐसे उतार कर सीधा करेंगे और दो का एक कर देंगे। अब यहाँ पर एक फंदा उल्टा बनाएँगे, धागे को पीछे करेंगे, फिर से वही रिपीट करेंगे, दो फंदों का एक, फिर तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, फिर जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा, फिर जाली डालेंगे, तीन फंदे फिर से सीधे, एक दो तीन, फिर से इस फंदे को उतार कर इसको सीधा कर लेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे। ठीक है, अब एक फंदा उल्टा बना लेंगे और ये एज स्टिच भी उल्टा बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई है। एट्थ रो जो फंदे सीधे दिख रहे हैं वो सीधा बना लेंगे, जो उल्टे दिख रहे हैं वो उल्टा बना लेंगे। देखिए एक फंदा यहाँ सीधा है, एक फंदा यहाँ सीधा है और एक फंदा यहाँ सीधा है। बाकी सारे फंदे हमने उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेने हैं। तो चलिए मैं बना लेती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए नाइन्थ रो ये एक फंदा उल्टा उतार लेंगे। अब धागे को पीछे करेंगे और ये दो फंदों का एक करेंगे। अब यहाँ पर कोई भी उल्टा फंदा नहीं है तो दो फंदों का एक कर लिया। फिर देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे बनाने के बाद फिर से जाली डालेंगे इस फंदे के दोनों साइड में। ये जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, फिर जाली डालते हुए फिर से चार फंदे सीधे बना लेंगे, दो तीन और इस फंदे को चार, चार फंदे बना लिए हमने। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर हमने दो का एक करना है और फिर यहाँ पे भी दो का एक करना है। तो इसका क्या करेंगे कि हम पीछे की साइड से जो उल्टा फंदा है इसको ऐसे उतार लेंगे और जो ये आगे वाला फंदा है इस सिलाई में ले लेंगे। ठीक है, फिर जो ये उल्टा वाला फंदा है ये इस सिलाई में ले लेंगे और ये तीन फंदों का एक कर देंगे। अब ये देखिए ऐसे।
तीन फंदों का एक कर दिया। अब फिर से वही रिपीट करेंगे, चार फंदे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा, फिर जाली डालेंगे, चार फंदे फिर से सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब इस फंदे को उतार कर ऐसे कर लेंगे, सीधा करके दो का एक करेंगे और ये लास्ट में एक फंदा उल्टा है, इसे उल्टा बना लेंगे। अब ये देखिए हमारा यहाँ पर नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई है। टेंथ रो देखिए, टेंथ रो में कोई भी फंदा उल्टा नहीं है, सॉरी सीधा नहीं है, इसलिए सारी रो हमारी उल्टी उल्टी बन के हम कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा टेन रो तो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब इलेवेंथ रो में पहला फंदा ऐस, ऐसे उतार लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब यहाँ पर जाली डालेंगे, ये देखिए धागे को अपनी ओर करके इस फंदे को सीधा कर लेंगे ऐसे, और यहाँ दो का एक करेंगे। और फिर से जैसे हम पहले रिपीट कर रहे थे, सात फंदे उल्टे बनाएंगे, धागे को आगे करके सात फंदे उल्टे, तीन, ये चौथे पे आना चाहिए, ये वाले जो हमारा है चौथा फंदा, ये देखिए उल्टा होना चाहिए, पाँच, छः, सात, सात फंदे हमने बना लिए। धागे को पीछे करेंगे, ये दो फंदों का एक करेंगे अब आगे की तरफ से सिलाई डालते हुए। अब ये देखिए बीच का आ गया हमारा, तो इसमें हम दोनों साइड में जाली डालेंगे इस फंदे के। ये देखिए इस फंदे को सीधा बना लिया जाली डालते हुए, फिर जाली डालते हुए फिर से वही रिपीट करेंगे, इस फंदे को सीधा कर लेंगे, दो का एक कर देंगे और सात फंदे उल्टे बनाएंगे, धागे को आगे करके सात फंदे उल्टे, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे हो गए उल्टे। फिर से देखिए धागे को पीछे करेंगे और ये आगे की तरफ से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे, यहाँ जाली डालेंगे और ये एक फंदा सीधा और ये लास्ट में एक फंदा उल्टा बना लेंगे एज स्टिच। अब धागे को पीछे उल्टी रो में देखिए जो फंदे हमें उल्टे दिख रहे हैं वो उल्टे बना लेंगे, जो सीधे दिख रहे हैं उन्हें सीधा बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए थर्टीन रो, एक फंदा उल्टा बना लेंगे और धागे को पीछे करेंगे, ये वाला फंदा सीधा बनाएंगे। अब आपको ये ध्यान रखना कि इस फंदे के पास में ही जाली होनी चाहिए, ठीक है। फिर जाली डालते हुए ये वाला फंदा हम सीधा बना लेंगे और इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा कर देंगे और दो का एक कर देंगे।
और यहाँ पर अब पाँच फंदे धागे को आगे करके पाँच फंदे उल्टे बनाने एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे उल्टे बना लिए, फिर से धागे को पीछे करेंगे। अब यहाँ दो फंदों का एक करेंगे। ये देखिए, ऐसे आगे से सिलाई डालते हुए। अब ये देखिए, ये वाला जाली वाला फंदा इसको हमने सीधा बना लेना है। अब यहाँ पर जाली डालनी है, धागे को आगे करके इस फंदे के दोनों साइड में जाली डालेंगे। फिर से जाली डालेंगे और ये वाला फंदा सीधा बनाएँगे और इस फंदे को उतार कर ऐसे सीधा करके दो का एक कर देंगे। पाँच फंदे फिर से उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे उल्टे बना लिए। और धागे को पीछे करेंगे और दो फंदों का एक करेंगे और यहाँ पर ये वाला फंदा सीधा बना लेंगे। अब यहाँ पर जाली डालेंगे इस फंदे के पास में। ये वाला फंदा लास्ट में उल्टा। और देखिए फोर्टीन रो हमारे जो फंदे सीधे हमें दिख रहे हैं हम सीधा बना लेंगे, जो उल्टे दिख रहे हैं उन्हें उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। अब देखिए फिफ्टीन रो एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, फिर धागे को पीछे करके ये वाला फंदा सीधा बनाएँगे, फिर से जाली डालेंगे और अब दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक दो, जाली डालते हुए दो फंदे सीधे बना लिए। अब इस फंदे को उतार कर सीधा करके दो का एक कर देंगे और अब तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद धागे को पीछे करेंगे, फिर से दो फंदों का एक कर देंगे। अब यहाँ पर, अब यहाँ पर फिर से दो फंदों सीधे बनाएँगे, दो फंदे, फिर से जाली डालेंगे इस फंदे के दोनों साइड, ये सीधा बना लिए, फिर से जाली डालते हुए दो फंदे हमने सीधे बना लिए। फिर देखिए इस फंदे को उतार कर सीधा कर लेंगे और दो का एक कर देंगे। फिर से तीन फंदे उल्टे, धागे को आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे बना लेंगे। ये देखिए तीन फंदे उल्टे बना लिए, फिर धागे को पीछे करेंगे, अभी ये दो फंदों का एक कर देंगे आगे की तरफ से सिलाई डालते हुए और दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक दो, जाली डालेंगे और एक फंदा ये सीधा बना लेंगे। अब ये लास्ट में एक फंदा उल्टा और ये देखिए सिक्सटीन रो जो फंदे सीधे दिख रहे हैं उन्हें सीधा बनाएँगे, जो उल्टे दिख रहे हैं उन्हें उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स सेवनटीन रो एक फंदा ऐसे उतार लेंगे, धागे को पीछे करके ये वाला फंदा सीधा बनाएँगे और फिर जाली डालेंगे।
और एक, दो, तीन फंदे सीधे बना लेंगे। अब इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे और दो फंदों का एक कर देंगे बैक लूप से। अब देखिए एक फंदा हमने बस उल्टा बनाना है यहाँ पर, फिर धागे को पीछे। अब ये देखिए दो फंदों का एक करेंगे यहाँ पर सीधी तरफ से और तीन फंदे फिर से सीधे, एक, दो, तीन। अब इस फंदे के दोनों साइड जाली पड़ेगी, ये फंदा सीधा बना लिया, फिर से जाली डालते हुए तीन फंदे सीधे बनाएंगे। तीन फंदे सीधे बनाने के बाद फिर से देखिए ये वाला फंदा उतारेंगे। सेम बार बार हमने वही रिपीट करते जाना है। जितने भी फंदों में आप बनाएंगे ना, बार बार आप वही रिपीट करते जाएंगे, आपका डिज़ाइन बनता चला जाएगा। ये देखिए एक फंदा उल्टा और ये आगे की तरफ से दो फंदों का एक कर देंगे। और यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, फिर धागे को अपनी ओर करके जाली डालते हुए एक फंदा सीधा और धागे को अपनी ओर करेंगे और एक फंदा उल्टा। ये देखिए सेवनटीन रो कंप्लीट हो गई है। एटीन रो जो फंदे हमें सीधे दिख रहे हैं सीधे बनाएंगे और जो उल्टे दिख रहे हैं उनको उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। तो चलिए इनको मैं पूरा बना लेती हूँ। अब देखिए फ्रेंड नाइनटीन रो एक फंदा उतार लेंगे, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर से जाली डालेंगे। अब देखिए एक, दो, तीन, तीन, चार। अब देखिए इस फंदे को उतारेंगे। अब यहाँ पर देखिए ये वाला यहाँ पे भी दो का एक करना है और इस तरफ से भी दो का एक करना है और फंदा हमारे पास एक फंदा बचा है। तो कैसे हमने करना है, धागे को पीछे से ये वाला जो उल्टा वाला फंदा है इसको इस सिलाई में ले लेंगे और ये जो सीधा वाला फंदा है इस सिलाई में लेकर और ये उल्टे वाला इसके आगे कर देंगे और ये अब तीन फंदों का एक कर देंगे हम आगे की तरफ से सिलाई डालते हुए तीन फंदों का एक फंदा कर देंगे। ये देखिए अब हमने फिर से बनाने एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बनाएंगे, जाली डालेंगे। इस फंदे के दोनों साइड में जाली डालते हुए चार फंदे फिर से सीधे, एक, दो, तीन, चार। फिर से देखिए ये वाला फंदा हमने जो है ये बैक साइड से उल्टे वाला फंदा इसको हमने आगे कर देना है और ये तीन फंदों का एक फंदा बना देना है। ये देखिए, ये देखिए एक फंदा बना दिया।
अब फिर से चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार चार फंदे सीधे बना लिए। धागे को अपनी ओर करेंगे, जाली डालते हुए एक फंदा सीधा, धागे को पीछे करें, आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए नाइनटीन रो कंप्लीट हो गई है और ट्वेंटी रो पूरी उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। इसमें कोई भी सीधा फंदा नहीं है, इसको पूरी रो हमने उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। चलिए मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए ट्वेंटी रो का हमारा design है और ये बनने के बाद बहुत सुंदर लगता है। देखिए कितना सुंदर design हमारा बनकर तैयार होता है। इसे आप पूरे प्रोजेक्ट में डालेंगे ना ladies कार्डिगन में तो बहुत सुंदर design है और बहुत सुंदर लगेगा। ये इस कलर के जो आप कार्डिगन बनाएँगे इस कलर में तो ये सारे सूटों के साथ बहुत ही जाता है। तो आप इस कलर में भी बना सकते हैं या आप अपने चॉइस से कोई भी कलर लेकर बनाएँगे ना, देखिए कितना सुंदर design है। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, मेरा बताने का तरीका आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.